ट्वेल्थ अक्टूबर 2022 काफ़ी बढ़िया दिन जहां पे Firozabad Police ने पॉलीगन blockchain का यूज़ करके FIR को रजिस्टर करने का एक सिस्टम बनाया। मतलब कि जो भी विक्टिम्स होंगे अब वो अपनी FIRs को पॉलीगन blockchain पे स्टोर कर पाएंगे, जो कि I think बहुत ही बढ़िया चीज़ है, क्योंकि blockchain पे भैया जो एक बार चीज़ स्टोर हो जाती है उसको कोई हटा नहीं सकता। और FIR जैसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन तो I think blockchain पे ही स्टोर होनी चाहिए। और इससे इससे रिलेटेड अगर आपने देखा हो तो संदीप जी जो कि पॉलीगन के फाउंडर हैं, उन्होंने भी इससे रिलेटेड एक ट्वीट किया जिन्होंने जिसमें उन्होंने कहा कि police complaint on blockchain powered by Polygon, this is very close to my heart. We grow up hearing about so many such cases wherein due to some corruption in a local police department, victims, mostly of rapes, are not even able to register complaint. जो कि बहुत ही सही बात है। आपने भी देखा होगा शायद रियल लाइफ में या फिर मूवीज़ में भी शायद देखा हो, जहाँ पे कई बार पुलिस क्या करती है, विक्टिम्स की FIR को रजिस्टर नहीं करती है, और या फिर वो अगर रजिस्टर करती है तो किसी फेक पेपर पे कर देती है, और विक्टिम जो कि बेचारा ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है या उसको ज़्यादा आइडिया नहीं है इन सारी प्रोसीडिंग का, उसको वो एक फेक पेपर पकड़ा देती है जिसके बारे में उसे कुछ भी पता नहीं है। मतलब FIR को तब भी लॉन्च नहीं किया जाता, और अगर FIR भी लॉन्च हो जाती है तो जो FIR की कॉपी होती है उसको डिस्ट्रॉय किया दिया, कर दिया जाता है, जो कि I think सही नहीं है। और I think blockchain पे इस FIR को डिप्लॉय करना I think one of the best चीज़ है, क्योंकि भैया हम सब जानते हैं blockchain is immutable. This is the power of blockchain, right? So this is the thing. So अब इस चीज़ के बारे में मैंने सोचा कि आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूं कि भाई आखिर में किस कंपनी ने ये वेबसाइट बनाई। अभी मैं आपको ये वेबसाइट दिखाऊंगा जिस वेबसाइट का नाम है police complaint on blockchain dot com करके ही है। मैं आपको ये वेबसाइट दिखाऊंगा अभी। तो ये वेबसाइट किसने बनाई इसके बारे में बात करेंगे, फिर फिर हम बात करेंगे कि आखिर में ये वेबसाइट कैसे वर्क करती है, और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हम एंड में लेंगे, क्या सारी चीज़ें यहाँ पे ट्रांसपेरेंट है? सो I think सबसे बड़ा कंसर्न है मेरा, तो मैं इसके बारे में भी आपसे बात करना चाहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाई आखिर में ये वेबसाइट बनाई किसने? तो इस वेबसाइट के पीछे हैं अंकुर राखी सिन्हा जी, जिनकी कंपनी का नाम है एयर चेन्स, और एयर चेन्स डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन बनाती है, कस्टमाइजेबल डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन बनाती है, और Firozabad यूपी पुलिस के लिए इन्होंने ही इस डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन को बनाया। मतलब कि जहां पे इस वेबसाइट को लिंक किया पॉलीगन की blockchain के साथ। अगर आपको इनकी वेबसाइट देखनी है सो ये इनकी वेबसाइट है Airchains, build, deploy and grow your dApp. This tools gives you a cover a large large portion of the service that developers would normally have to build themselves but don't really want to build. मतलब कि ये ऐसी चीज़ें आपको प्रोवाइड करेंगी जिसके थ्रू जो चीज़ें आप नहीं भी करना चाहते हो, क्योंकि भाई blockchain में सब कुछ स्क्रैच से करना पड़ता है, राइट? तो ये आपके लिए काम आसान कर देंगी और यही कंपनी बेसिकली इन्वॉल्व है इस वेबसाइट के पीछे जिसका नाम है ये। अभी इसके बारे में मैं आपसे बात ज़रूर से करूंगा थोड़ी देर में। अगर इसके बारे में और बात की जाए, अगर एयर चेन्स के बारे में थोड़ी और बात की जाए, तो एयर चेन्स ऐसा ही नहीं है सिर्फ और सिर्फ Firozabad में ही वर्क करी है, और भी सारे स्टेट की पुलिस के साथ ये इस समय कोलैबोरेशन में है। मैं कोलैबोरेशन भी नहीं कहूँगा, मतलब बातचीत चल रही है। असम, छत्तीसगढ़, दिल्ली और वेस्ट बंगाल की पुलिस भी शायद FIR को लॉन्च करेगी blockchain के ऊपर, जो कि बहुत ही बहुत ही बढ़िया चीज़ होगी आने वाले टाइम में। अब बात करते हैं इस वेबसाइट की वर्किंग की, कि हम आखिर में ये जो पुलिस FIR वेबसाइट है आखिर में ये वर्क कैसे करती है। अगर बात करें इसकी वर्किंग की, तो यहाँ पे जो भी यूज़र होंगे, जो भी विक्टिम होंगे, वो अपनी FIR को रजिस्टर करेंगे। ये रजिस्टर होगी FIR वेबसाइट पे, जिसको भी मैं आपको दिखाऊंगा भी। फिर ये जो वेबसाइट है, ये जो हमारा डेटा है वो स्टोर करेगी पॉलीगन की blockchain पे, और जैसे ही हमारी ये FIR यहाँ पे स्टोर होगी, इन यूज़र को एक ट्रैकिंग नंबर, एक नंबर अलॉट किया जाएगा जिसमें सारी चीज़ें इस FIR से रिलेटेड होंगी कि कौन है, you know किस ऑफिसर को ये केस दिया गया है, और भी सारी चीज़ें इस ट्रैकिंग नंबर के साथ इन यूज़र को मिलेगी। बट बहुत सारे केसेस में तो देखा गया है कि कई बार FIR जो होती हैं वो फेक होती हैं, फर्जी होती हैं। तो इसीलिए पुलिस यहाँ पे क्या करेगी, पहले ये जो डेटा यहाँ पे स्टोर हुआ है इसको वेरीफाई किया जाएगा पुलिस के थ्रू। पहले पुलिस इसको वेरीफाई करेगी कि भैया आपने जो FIR लॉन्च की है ये एक्चुअली में सही FIR है कि नहीं। अगर ये FIR सही निकलेगी तो भाई पुलिस अपनी कार्रवाई आगे बढ़ाएगी। अगर ये FIR गलत निकलती है, मतलब एक फर्जी FIR निकलती है, तो पुलिस इसको नल कर देगी, बट स्टिल जो डेटा रहेगा वो हमारी पॉलीगन की blockchain पे स्टोर रहेगा, जो कि बहुत ही बढ़िया चीज़ है। क्योंकि आप सोचो, हो सकता है कि पुलिस जो है वो थोड़ा करप्शन कर रही हो और उसने जानबूझ के FIR को नल करार दे दिया, मतलब कह दिया कि FIR जो है फर्जी है। तो अगर ये यूज़र चाहे तो ये क्या कर सकता है, इस डेटा को जो कि पहले से अवेलेबल है पॉलीगन की blockchain पे, इसको दिखा सकता है और अथॉरिटीज़ को, और कह सकता है भैया मैंने तो FIR की थी, पुलिस ने इसको वेरीफाई सही से नहीं किया। तो डेटा को यहाँ से हटाया नहीं जा सकता, मिटाया नहीं जा सकता, मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता। तो इस चीज़ का पूरा फायदा रहेगा हमारे यूज़र को, जो भी विक्टिम है या जिसने भी ये FIR को लॉन्च किया है। वेरिफिकेशन के पास पुलिस के बाद वेरिफिकेशन के बाद पुलिस के पास ये काम होगा कि ये इसको रजिस्टर करेंगी और इनके पास इसके लिए एक क्यूआर स्कैन कुछ करके चीज़ होगी। इसके बारे में अभी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे मिली नहीं है, मैंने बहुत सारे ब्लॉग्स पढ़े और सही चीज़ें, बट इनके पास एक क्यूआर स्कैन होगा जिसके थ्रू ये इसको पूरी तरह से रजिस्टर कर पाएंगी, सारी चीज़ें कर पाएंगी। जैसे ही ये प्रोसेस हो जाएगा, जो ये FIR है फिर इसको ऑफिशियली रजिस्टर कर लिया जाएगा पुलिस के थ्रू। ठीक है, तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस हो रहा है इस वेबसाइट पे। अगर इस वेबसाइट को मैं आपको शो करूं तो बहुत ही प्यारी वेबसाइट है। इसके होम पेज पे पहले देखते हैं तो यहाँ पे इन्होंने सारी चीज़ें बताई हैं, क्योंकि ये FIR है तो यहाँ पे आपको ऐसी कोई टेक्निकल इन्फॉर्मेशन नहीं मिलने वाली है कि भैया क्या मतलब क्या किस किस तरह से ये वेबसाइट बनी है, क्योंकि ये यूज़र्स के लिए बनी है, राइट। सो यहाँ पे आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, बट आप देख सकते हो कि किस तरह से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होगा। यहाँ पे आपको अपनी सारी जो FIR आपके साथ जो भी प्रॉब्लम हुई है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करोगे, डेटा जाएगा पुलिस के पास, पहले आपके पास एक ट्रैकिंग नंबर सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको, और फिर पुलिस आपको कॉल वॉल करेगी, क्योंकि I think यही प्रोसेस होना चाहिए जहाँ तक मुझे लगता है, या फिर पुलिस शायद आपको घर पे विजिट करे और फिर जाके ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा। उसके बाद आप देख सकते हो अपने जो भी आपने कंप्लेंट की है उसका स्टेटस, जैसे कि मैंने कहा आपको एक नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, टोकन नंबर, ट्रैकिंग नंबर, जो भी आप कहना चाहो कर लो, और फिर आपको अपने जो FIR है उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलती रहेगी। और अगर कोई डिले हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो सारी की सारी चीज़ें आपके पास प्रूफ रहेंगी, क्योंकि blockchain पे सारी चीज़ें स्टोर रहती हैं। तो बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव है I think Firozabad police के थ्रू, और आने वाले टाइम में हो सकता है हर स्टेट, हर शहर इसको अडॉप्ट भी करे। अगर इसकी बेनिफिट की बात की जाए, जो सबसे बढ़िया चीज़ है इसमें वो ये है, यहाँ पे कोई भी सेंट्रलाइजेशन नहीं होगा। अगर हम बात करें डेटाबेस में, अगर आप अपनी FIR को डेटाबेस में स्टोर करते हो तो चांसेस आर वेरी हाई कि वहाँ से उसको उड़ाया जा सके, मैनिपुलेट किया जा सके। और अगर कोई पावरफुल पॉलिटिशियन इसमें इन्वॉल्व है, ओ मैंने चोर की फ़ोटो लगा दी, sorry for that, politician actually में यहाँ पे अगर इन्वॉल्व है तो वो इस डेटा को यहाँ से डेटाबेस से उड़ा सकता है, बट blockchain में ऐसा नहीं किया जा सकता, राइट। तो ये सबसे पावरफुल चीज़ है जो कि हुई है FIR को लॉन्च करके blockchain. अब अगर मैं बात करूँ इसके इशू की, जो मुझे सबसे बड़ा इशू लगा इस केस में, वो ये है कि जब हम blockchain के बारे में बात करते हैं तो हम बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी की, और I think transparency वाला की मुझे अभी यहाँ पे थोड़ा कम दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ों के बारे में तो बात की गई है ऊपर ऊपर से, बट यहाँ पे I think कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, कुछ सोर्स कोड, क्योंकि हर चीज़ blockchain में ट्रांसपेरेंट होता है, राइट। तो इस तरह की चीज़ें भी I think अवेलेबल करानी चाहिए पॉलीगन के थ्रू या फिर एट चेन्स के थ्रू, जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि हमें पता रहेगा कि आखिर में हो क्या रहा है, राइट। और इसीलिए I think blockchain इतनी पॉपुलर भी है, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइजेशन को सपोर्ट करती है, ट्रांसपेरेंसी को सपोर्ट करती है। तो आखिर में चल क्या रहा है बिहाइंड द बैक, हमें ये पता हो। अभी हमें बस पता है कि हाँ हो रहा है ऐसा। मैं देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ पे कुछ गड़बड़ है, बट स्टिल क्योंकि blockchain is all about transparency, तो I think इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन भी पब्लिक को अवेलेबल कराने चाहिए, ये मेरा मानना है। तभी चीज़ें ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होंगी, ज़्यादा बेटर होंगी। हमें पता हो कि भैया जो कोड लिखा गया है इसको रजिस्टर करने के लिए आखिर में वो कोड करता क्या है, ये भी हमें पता होना चाहिए, मुझे लगता है ये। फिर बात कर देंगे अगर इसके मेंटेनेंस की, तो मेंटेनेंस वाला इशू भी एक है यहाँ पे, क्योंकि भाई बहुत सारा डेटा यहाँ पे स्टोर होने वाला है और उस डेटा को फिर हमें सर्च करना है, किसी FIR के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन निकालनी है, जो कि blockchain केस में हो सकता है काफ़ी डिफिकल्ट हो, बिकॉज डेटाबेस में ये सारी चीज़ें ईजी होती हैं, बट blockchain में क्योंकि डिसेंट्रलाइजेशन है, ये सारी चीज़ें हैं, तो पता नहीं कैसे क्या होगा, राइट।
So that's the thing. Maintenance वाले पार्ट में भी इशू हो सकता है, बट ठीक है, मेंटेनेंस तो तब भी आने वाले टाइम में सुधर ही जाएगा। But the main issue, the main problem that I have is regarding transparency. But let's see, अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है इससे रिलेटेड, प्लीज़ आप कमेंट करना, मुझे बताना कि देखो ये एक डॉक्यूमेंटेशन है जो कि एयर चेन्स ने या फिर पॉलीगन ने रिलीज़ किया, शायद मुझे ही ना पता हो, तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। बट जो भी है, ये इनिशिएटिव काफ़ी बढ़िया है, मुझे लगता है ये इनिशिएटिव इसी तरह के बहुत सारे स्टेट्स में और भी लेने चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी चीज़ों को बढ़िया कर देगा, स्पेशली विक्टम्स के लिए, राइट? और विक्टम्स क्या, पूरी सोसाइटी के लिए मुझे कहना चाहिए। आपको कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से मुझे बताइएगा इस वीडियो से रिलेटेड। ओके, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बिकॉज मैं रेगुलर बेसिस पे इस चैनल पे नए नए कोर्सेज अपलोड करता रहता हूँ। साथ ही साथ ये मेरी Instagram आईडी है, LinkedIn है, जहाँ पे आप मुझसे डायरेक्टली मैसेज करके बात कर सकते हैं अगर आपके मन में कोई क्वेरी है या फिर कोई डाउट है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye.